कहां पर है त्रिपुरा में क्या भारी बहुमत के साथ जीपने वाले हैं या फिर नेक टो नेक चल रहा है या पर देखे हम त्रिपुरा के अंदर हमारी सीटे भी बढ़ाएंगे और वोट प्रतिसत भी हमारा बढ़ेगा और इसका सबसे बड़ा परिचायक है कि यहां पर जिस कॉंग्रेस पार्टी के और गेनाईजेसनल केडर के सेंकडों लोगों की हत्या कॉम्मिनिस्ट सासन में हो गई और जो कॉम्मिनिस्ट पार्टी कभी त्रिपुरा में किसी के साथ नहीं जाती थी वो कॉम्मिनिस्ट पार्टी ने भी कॉंग्रेस के साथ समाधान किया है इसका मतलब है वो दोनों यह बात को स्विकार कर चुके हैं कि हम अकेले भरती जनता पार्टी को नहीं हरा सकते और जब गटबंदन इस तरह बन रहा है कि Congress, Left Parties, मतलब everybody get together to defeat BJP, ये एक सोची समझी अगर रणनीती है, तो क्या ये आप समझते हैं इसके लिए it's a big challenge for the BJP? देखे आप पत्रकार है इसलिए इस तरह से सूर्चरिय समिता जी, मैं मेरी पार्टी का कारे करता हूँ, मैं इसको लग दुरुष्टी कोन से देखता हूँ, मेरी पार्टी को इससे आत्मयिस्वास बढ़ना चाहिए, क्योंकि हम इतने ताकतवर हो गए हैं कि कोई अकिला नाम के अंदर मैंने चार रेलिया करी हैं, तीन रोड़सो करें हैं, मैं आपको बताता हूँ कि आज का रोड़सो का जो द्रश्य मैंने देखा है, मैं कई बार त्रिपूरा हैं, पार्टी अद्रिक से नाते भी आया हूँ, किम्पेन में भी आया हूँ, ग्रूमंत्री नात तर कहते हैं कि जो लोगों की जो सोच है वो सेंटर लेफ्ट है ज्याद अतर लेकिन पिछले एलेक्शन में आपने चलो पल्टाई का जो नारा दिया था उसके बाद क्या आपको लगता है कि विश्वास अभी भी लोगों का आपकी पार्टी पर है देखें चलो पल्टाई का नारा आप सरसरी तोर पर देख रहे हैं हमने सरकार बदलने के लिए चलो पल्टाई नहीं कहा था हुख्यमंत्री बदलने के लिए चलो पल्टाई नहीं कहा था या पार्टी इन पावर बदलने के लिए चलो पल्टाई नहीं किया हमने चलो पल्ट उली शाइका नारा त्रिपूरा की स्थीती बदलने के लिए किया था दिया था और आज हमने स्थीती को बदला है, जैसे मैं आपको बताता हूं आम तोर पर सरकारी कर्मचारियों के लिए वामपंथी दलों से बहुत सारी अपेक्साय होती है यहाँ पर कई सालों से वामपंथी दल सरकार में था पाचवा पे कमिशन इनको तनख्वा में दिया जाता हमने आने के बाद सात्वई पे कमिशन को देने का काम किया और बजेट भी अच्छे करे है फिस्कल डेपिसिट बढ़ाए बगर तो रेवेंडिय जनरेट हुई है इसके साथ साथ हमने हिंसा को समाप्त करने का वादा किया था और हमने हिंसा को समाप्त किया है हमने नसे के कारोबार को जो बंगलादेश सी सीमाओं से आता है उसको रोकने का वादा किया था आज मैं आत्मविष्वास के साथ कह सकता हूँ हमने त्रिपूरा के अंदर नसे के कारोबार पर बड़ी कठोरता से नकेल कसी है और इसका जनता में एक अच्छा मेसेज है और हम इस बार नारा लेकर आए हैं त्रिपूरा सांत हो चुका है त्रिपूरा में अब वायोलन्स नहीं है अब त्रिपूरा को सम्रूद्ध बनाने का समया आया है मोदी जी और मानिकसा की डबल एंजिन की सरकार ने वो वादे को करने के लिए भी अब तक बहुत कुछ किया है पहले विपलव देव जी ने किया अब मानिकसा जी कर रहे हैं पर मोदी जी का जो कैंद्र से घरीब कल्यान का थ्रस्ट है वो गाउं तक पर को लेटू अब मानिक जी और विपलव जी को आपने जो चेंज किया उससे एक इमे परंतु यह पार्टी का सिस्टिम है और कन्ट्रोल करने के लिए कोई बडलाव नहीं होता है किसी भी कारेकरता का ज्यादा उपयोग करने के लिए बडलाव होता है को कभीने कभी कोई राजय से सेंक्र में आता ही है आज हमने विपलाव देवी जी को राज्य सभा का मेंबर बनाए है हरियाना जैसे महतोपूर्ण राज्य का प्रभारी बनाए है जो दिल्ली के मुहाने पर है और इसके साथ साथ राष्ट्य मंत्री भी बनाए है तो वो केंद्र की राजनीती में अपना अच्छे से योगदान दे रहें त्रिपूरा की राजनीती में भी मानिक साहजी के साथ रहकर उनको सवाहता करें तो इसको कोई इस प्रकार के द्रश्टी कौन से देखने की जरूरत नहीं है अखिल भारती पार्टियों को जब राष्टी स्तर पर कारेकरता की जरूरत होती है तो सभावी कूप से कारेकरता को सेंटर पॉलिटिक्स में ले जाते हैं मैं मानता हूँ यह प्रमोशन है इसको और कोई द्रुष्टी से नहीं देखना जी प्रद्यूत जी जो है वो तिप्रा मोथा की तरफ से वो बहुत किंग मेकर जैसे उनका इमेज बन गया है कि अगर हंग एसेंबली होते हैं तो वो किंग मेकर बनेंगे मीडिया भी उनकी तरफ हंग बननी ही नहीं है फिर क्या है कोई स्विशे का चर्चा करें हंग नहीं बननी है पूर्ण बहुमत के साथ भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार काउंटिंग के दिन आप देख लीजिएगा बारा बज़े के पहले पहले क्योंकि याँ कॉंसिटेंसिया छोटी है बारा बज़े के पहले पूर्ण बहुमत से बारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बन जाएगे उत्तरपूर्वी राजवी दो और राजव में चुना हो रहे हैं आपके साथ से उन दोनों राजव में भी क्या ऐसे मुद्दे हैं जो आपको यूँ थिंक इस इंपॉर्टेंट समग्र उत्तरपूर्व के अंदर नरेंदर मोदी जी के प्रदान मंत्री बनने के बाद हमने उत्तरपूर्व को बदलने के लिए बहुत कुछ किया है सबसे पहले उत्तर पूर्व के अंदर राज सांती है कई सारे उग्रवादी संगठन थे कई सारे उग्रवादी संगठन के साथ हमने समझोता किया है बोडो लेंड का समझोता हुआ, आरवी जन जातियों के साथ समझोता हो गया हमारा, यहाँ पर त्रिपूरा में भुरू और रियंग और मानविय तरिके से 40,000 परिवार 20-25 साल से ज्यादा समझ से रहते थे, उनको सेटल करकर बसाया गया, यहाँ पर भी एनलेप्टी के साथ समझोता किया गया, लगबग लगबग 8,000 से ज्यादा आर्म्ड कैडरों ने आत्मसमरपन करकर मेंस्ट्रिम में आना पसंद किया है, तो जो उत्तरपुर्व को पहले ब्लॉकेड, बन, बमदमा के इंसरजन्सी के लिए जाना जाता था, आज इसकी जगए वहाँ रोड बन है, तो धेर सारा विकास का काम, नोर्थीष्ट को इसे विकास से युक्त बनाने का काम, प्रधानमंत्री जी ने का है, और 8 साल के कम समय के अंतराल में, प्रधानमंत्री जी स्वयम, 51 बार नोर्थीष्ट आये, 51 टाइम, आजादी से अब तक किसी भी प्रधान मंत्री की फ्रिक्वरंसी नहीं रही है और हर पंद्रा दिन में एक केंद्रिय मंत्री को कंपल सरी यहां ना है इसके साथ साथ कोरोना के समय से जो परंपरा सुरू हुई है फ्री चावल देने की सबसे ज्यादा फाइदा अगर किसी एक सेत्र को प्रतिसत आबादी के प्रतिसत में हुआ है तो नौर्थिस्ट के लिए और आज नौर्थिस्ट के गरिब को यह मालूम पड़ जाया है कि मेरे घर को कंपलीट करने का काम नरेंद्र मुदी जी ने की आइडेंटिटी पॉलिटिक्स बहुत बड़ी चीज होती है उत्तरपूर्वी राजों में मतलब उनकी जो आइडेंटिटी है वो अगर मिट ना जाए उसको प्रिजर्व करके रखना स्पेशली ट्राइबल एरियाज में यह बहुत एक सेंसिटिव मसला है तो मेगाले और नागलेंड में चुनाव होने वाले हैं वहां पर यह इशू उठ रहा है मगर उनको अब तो नौ साल में परिचे हो गया है मीडिया जो हमारे लिए अफ़ाय फेलाता था कि हम आएंग तो आपके एडेंट्री चल जाए कि आपकी भासाय चली जाए बुटा मोदी जी के आने के बाद लोकल लेंग्विजी और स्ट्रेंदी हो गई और मजबूत हो गई अब प्राथ्मिक सिक्सा स्थानिय भासाओं में होने लगी है और इतना ही नहीं कई सारी बोलियां जैसे म गोडो लेंड में भी उनकी भासा में प्राथ्मिक सिक्सा होने लगी है तो उनकी आइडेंट्री को और मुखर कर मदबूत करने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने किया एक भी राष्ट्रिय परवय ऐसा नहीं है जिसमें नौर्थ इस्ट के कलाकारों ने दिल्ली क प्लिट्फरम पर पर्फरम नहीं किया है उनके लिए देश भर के अंदर स्विक्रितु बढ़ी है नरेंद्र मोदी जी के लिए कई पत्रकार एनालिसिस करते करते आर्टिकल लिखते हैं तो मैं पढ़ता हूं कि भी नरेंद्र भाई ने डोड कनेक्टिविटी बढ़ा दी नरेंद्र भाई ने एर कनेक्टिविटी बढ़ा दी नरेंद्र भाई ने रेलवे से उत्तरपुर्व को जोड दिया यह तो किया ही है प्रधान मंत्री जी ने मगर प्रधान मंत्री जी ने सबसे बड़ा काम अगर किया है तो उत्तरपुर्व और बाकी के भारत के हिस्सों के बीच में जो मन की दूरी थी उसको समाव्ट कर दिया है अज उत्तर नागालेंड में कुछ लोगों ने उक्सा कर इलेक्षन का बहिस्कार करने का ऐलान करवाये था अभी एन पीओ ने विड्रो करने है उन्होंने का हमें मोदी जी पर भरोसा है तो यही बताता है कि अब इहे चीजे नहीं चलने वाले हैं जो accord है उसका अभी तक वो सुलज नहीं पाया अभी तक दखे सुलज नहीं पाया है Accord किस चीज के लिए होते है Accord हिनसा बन करने के लिए होते है हिनसा तो बंदी हो गई सिसफार ही और इस पर डिसकर्शन चल रहा है जब उत्तरपूर्वी राजयों में अब भी नहीं उठा रहे और opposition भी नहीं उठा रही हमारा उठाने का सवाल ही नहीं है क्योंकि यहां पर सेडूल सीक्स और इनर लाइन परमिट से प्रोटेक्टेड लगबग लगबग 80% से ज्यादा इसा है इसलिए इससे प्रभावित ही नहीं होता है जनजाती लोगों की जो समस्याएं है उनको किस तरह दूर किया हुआ है बीजेपी ने और ऐसा आपको क्यों लगता है कि जो जनजाती समुदाए है बीजेपी को वोट देगी इस बार देखे मैं आपको बताता हूँ जनजाती समुदाए की बहुत सारे दिक्कते थी एक तो मन से वो उनकी स्विक्रूती चाहते थे नरेंद्र मोदी जी ने बड़े प्यार से जनजातियों को गले लगाने का काम किया है इतने सालोगे बाद पहली बार कोई राष्ट्रपती जनजातीय समात से बनी है इतने सालों के बाद पहली बार जनजातिये गौरव दूआस भगवान मिर्शामुदा की जन्मद दिंके पर मनाया जा रही है इतने सालों के बाद 1857 से पहले से जिन जन जातिय स्वतंतरता सैनानियों ने देश को स्वतंतर कराने के लिए योगदान दिया इसके 10 बड़े-बड़े मिज्यम 200 करोड की लागत से बनाए जा रहे हैं एक लब्या स्कूल लगबग लगबग 335 बढ़ जाएंगे तो यह बहुत बड़ी उपलब्दी है उनको लगता है कि यह सरकार हमारे लिए सोच रहे है इसके साथ साथ देश भरके जो गरीबों को फाइदा हुआ वो पूरा फाइदा जन जातिय समाज को किसी भी बेदबाव के वगर मिला है मैं पश्टता से कह सकता हूँ कॉंग्रेस के सासन में नहीं होता था आज गरीबों को घर मिल रहा है तो क्यूंकि जन जातिय समाज में सबसे ज़्यादा गरीबी थी सबसे ज़्यादा फाइदा उनको उगा है घर में पानी पहुँच रहा है उनके घर में बरुबर पहुँच रहा है गैस का सिलिंडर मिला है उनको भी मिल रहा है पांच लाग तक का हल्ट का कार्ड मिल रहा है तो उनको भी मिल रहा है मुप्त चावल उनको भी मिल रहा है धेर सारी चीजे जो मोदी जी ने आम गरीबों के लिए की इसका किसी भी बेद बाव के बगएर उसका फाइदा जन्जातियों को मिला है और जन्जाति को भी अब विकास का अन्भव होने लगा है कि हमें गुमरा करकर जगड़ा लगाकर हाथ में अत्यार थमा दिये गए मगर हमारा कल्यान ने हुआ पीडियां बरबाद हो गए अज सांति के कारण डेवलप्मेंट संभव हुआ है सांति के कारण जन्जाति के बच्चों का सिक्सा समाप्त हुआ है और सांति के कारण रोज जूबा माने जाएंगे इस प्रकार के डबल डेकर ब्रीज नौर्थिष्ट के अंदर बने हैं। 2024 के पहले नौर्थिष्ट की सभी राजदानी रेल और एर इससे जूब जाएगी। यह कोई छूटी बात नहीं है। इस बात से काफी नराज हैं कि यह टिपिफाई किया आपने कि कॉंग्रेस और PFI एक थी। मैंने ऐसा नहीं किया कॉंग्रेस और पीएफाई यह थी, मैंने यह कहा कि पीएफाई के कैडर पर अलग-अलग प्रकार के केस थे, वो केस को समाप्त करने का प्रयास कॉंग्रेस सरकार द्वारा किया गया, जिसको कौट ने रोका है, अब इसमें इनको बुरा लगाने जैसा क्या, या तो या प्रयास न करते, प्रयास करोगे तो सुनना पड़ेगा, और दूसरी और हमने पीएफाई को बैन किया है, सफल का पूर्वक बैन किया है, और मैं मानता हूं कि पीएफाई इस देश में धर्मान दिता और कट्रता बढ़ाने वाला और्गैनेजेशन था, एक प्रकार से raw material तैयर करने का वो लोग प्रयास कर रहे थे, कई ऐसे document मिले हैं जो बताते हैं कि इनकी गतिवध्या देश की एक्ता और अखंडिता के लिए अच्छी नहीं थी, तो हमने वाट बैंक की politics से उपर उठकर इस पर कठोरता पूरक बेहन लगाने का फैसला किया है पर इतने साल क्यों लग गए, मतलब सब जानते थे, खासकर करनाटका में सब जानते थे कि P.F.I. जो है वो टेरोरिजम के साथ थी देखे, एक समय था जब P.F.I. दक्सिन करना तक और केरल का प्रॉब्लेम था, जब हमने बैन लगाने का फैसला दिया, इस वक्त पी.F.I. ने देश भर में अपना काम फैलाने का सुबवाद भी कर दी थी, काफी हद तक फैला भी चुके थे, और कुछ इस प्रकार की एज जन्सियों के पास सूचनाय भी आई, जिसमें देरी करना या संका का लाब देना ठीक नहीं था, इसलिए हमने इस पर नहीं किया, और कठोड़ता के साथ बैन लगा आए, और बहुत अच्छे तरीके से समाज में कोई रियक्शन आईदर और साई से नहीं है. जी, आप पुत्तुर गए थे और वहाँ पे आपने भारत माता मंदिर को काउद घाटन भी किया था, ये दूसरा है शायद भारत माता मंदिर, तो वहाँ पे चर्चा शुरू हो गई है कि चुनाव प्रचार शुरू कर दिया है मिर्चा जी ने और एक कॉक्टेल बना रहे है हिंदुत्वा कम पेट्रियोटिजम इस सब को मिलाके देखे बड़ी दुरुभाग्य पोंच थीती है कि भारत माता का मंदिर कोई जो बनाता है जिसमें तात्या टूपे से लेकर सावर्ज करजी से लेकर एका तक परमवीर चक्र एका तक की तस्वीरे लगी है और भारत माता का मंदिर बनाने का जो प्रयास हुआ है मैं आपको कहता हूं आप भी कभी समय मिले तो जाएगा आप तो करना टक से ही है इतने अच्छे एट्मोस्पीर में वो मंदिर को इतना सांध क्लीन और निट बनाया है जिस ट्रस्ट ने बनाया है मैं तो उसको बहुत-बहुत साधुवाद देना चाहता हूं और अगर वो भारत माता के मंदिर में जाने से मुद्पर कोई आरोप लगता है तो सभी आरोप को मैं स्विकार भी करता हूं और स्वागत भी करता हूं सिद्रा महियर जी और डीके शिवकुमार कह रहे हैं कि आप अमिच्छा जी और मोदी जितनी बार भी आए करनाटका की लोगों ने तैकर लिया है कि बीजेबी की सरकार नहीं आएगी इस बार चलिए वो तो ऐसा ही कहेंगे हमारे अच्छा नहीं कहेंगे कि हमारे सामने वह चुनाओ लड़ रहे हैं मगर करनाटक के अंदर पूर्ण बहुमत की भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है मैं करनाटक चार बार गया हूँ विगर दो महिने पांच बार गया हूँ विगर दो महिने मैं आपको बताता हूँ मैंने जनता की पलस देखी है नरेंदर मौदी जी की लोक पृता देखी है वहाँ पर बहुत बड़ा then government भारती जनता पार्टी को मिलने जा रहा हूँ तटिय और दक्षिन करनाटका में तो होल्ड था ही बीजेपी का लेकिन आप मांते हैं कि बाकी इलाकों में भी उत्तर करनाटक और हिद्राबाद करनाटक में मैं जाकर आया हूं और मैंने शुरुआ तो मांडिया से करी हैं मांडिया में इतनी बड़ी रेली भारतिय जनता पार्टी की कभी नहीं हुई तो मांडिया की जनता भी अब परिवारवादी पार्टियों से खीशक कर भारतिय जनता पार्टी के डेवलोप्मेंट के पूलिटिक्स को एकसेप्ट करती हैं मैं मानतों बहुत सुबचिन है करन second generation, third generation politicians हैं देखिए second generation, third generation जो काम करते हैं ऐसे लोग मेरी पार्टी में भी है वगर मेरी पार्टी में ऐसा नहीं है कि पार्टी का अध्यक्स उसके बाद उसी के परिवार का व्यक्ति अध्यक्स बनेगा या ता पूरा का पूरा परिवार MPI MLA बन जाएगा कि किस प्रकार की comparison है पुरी democratic system को आपने समाप्त कर दिया है इस प्रकार के आँख में धूल जौकने वाले बचाओ जन्ता के सामने रखकर आप परिवारवाद को छुपा नहीं पाऊगे आपने कश्मीर के बारे में भी ये कहा था जब आर्टिकल 370 पे जब हमने interview किया था तब उस वक्त भी आपने कहा था कि परिवारवाद जो है भो खतम हो जाएगा कश्मीर में नए नेता उगरेंगे लेकिन अभी भी वहाँ पर अभी चुना भी कहा हुआ है पर तयारियां तो शुरू हो गई है तो तयारी तो करने का सबको अधिकार है जनता का mandate देखे गया अभी जो पंच सरपंच चुन कर आए हैं इसमें से ही नही नया नेत्रूत इमर्ज होगा वही से कस्मीर के निता निकलेंगे सर जहां पर आप ओपोजिशन की पार्टी पर पर परिवारवाद का आरोप लगाते हैं वहीं कॉंग्रिस जो है अब आप पर आपकी पार्टी पर आप पर नहीं आपकी पार्टी पर मित्रता का आरोप लगा लिए कि BJP के जो मित्र है अडानी जी के बारे में कहा जाता कि उनको सभी कॉंट्राक्स मिल रहे हैं और BJP जो है उनका जो डिफेंस है वो इतना नहीं है इतना स्ट्रॉंग नहीं है अभी सुप्रिम कॉर्ट ने केस का संग्यान लिया है देश की कैबिनेट के सदसिय नाते जब सुप्रिम कॉर्ट ने किसी मैटर को सीज किया हो उस वक्त मेरे लिए बोलना ठीक नहीं होगा परन्त इसमें BJP के लिए कुछ छुपाने को नहीं है और ना किसी बात से डरने की द जरूरत नहीं है कि मतलब वो हमको जो पार्ट पढ़ाने की कोशिश कर रहे हमको आप से सीखने की जरूरत नहीं है ये उन्होंने संसद में का था लेकिन राहूल गांदी जी की पूरी स्पीच जो है सिर्फ अदानी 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 पर था अब वो तो उनको क्या स्पीच देनी उनको सोचना चाहिए, इनकी जो स्क्रिप्ट लिखते हैं इन लोगों को सोचना चाहिए, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता। क्योंकि वह कहा रहे है। और भारत जोड़ोयात्रय का correctly कॉन्या कुमारी से कश्मीर तक लोगmosus एही कहा हैं कि blueprint Nahum उनके जमाने में उन ही की एजन्सियों ने, चाहे कैग हो, चाहे CBI हो, उन्होंने करप्शन का संग्यान लेकर केस रेजिस्टर किये थे, बारा लाग करोड के करप्शन के गोटाले किये थे. जो इधारे हैं, जो इघारें हैं, उनके बारे में भी कहा जाता है, के कांग्रेस कहती है कि, बीजेपी ने सारे systems को अपने कभजें में ले ले लिया, इसलिए कोई inquiry नहीं होगी, कोई investigation हो सकता है. आप यह हों सिर्फ सरहावा हर रहें कि आठ ऑफ नहीं कि लोग उन rumors की इंटनशन को सपीरिसे होता है पहले रफाल था मैं आपको बताता हूं सुप्रिम कौर्ट ने इसका संजान लिया है इस बारे में मैं कम से कम अभी बात करना नहीं चाहूंगा क्या कोई कंस्पिरेसी है सर जैसे बीबीसी का डॉक्यूमेंटरी हो या फिर ये सब ये हिंडिनबर्ग का रिपोर्ट हो क्या आप भी ऐसे देखते हैं कि ये कोई कंस्पिरेसी कर लो कुछ नहीं होता है वो करोडो सूरिय की भाती तेजस्वी बनकर ही बाराता है इस तो मोदी जी के पीछे दोजार दो से कर रहे हैं और हर बार मोदी जी मदबूत होकर सच्चे बनकर और जनता की ज्यादा लोग प्रिता हासिल करकर बारा आए हैं प्रधानमंत्री ने स्पीच में भी यही कहा था कि कमल कीचर में ही उगता है तो जितना मर्जी कीचर उन पर फैंका जाए पार्टी और वो उभर कर आएंगे लेकिन उनको सुनने के लिए कोई तयार नहीं था पार्लिमेंट का डिस्कोर्स इतना खराब हो चुका है शोर शराबे की बीच प्रधानमंत्री का पूरा देश सुनता है जो सांसद को तय करती है न वो जनता पूरी सुनती है अब सोशल मीडिया प्लेटफरम पर चली जाए पर मोदी जी के भासन के पर कॉमेंट्स पड़ि पर उनकी जो वो कहते हैं कि हम तो अब पार्लिमेंट में संसद में बोल भी नहीं सकते क्योंकि हमारे शब्द भी एक्सपंज किये जाते हैं पहली बार एक्सपंज नहीं हो रहे हैं पार्लामेंट के प्रोसीडिंग्स एक्सपंज सब्दों और वाक्यों से भरा पड़ा है पार्लामेंट के रूल्स के इसाब से बहस का स्थान है और जब रूल्स के इसाब से बहस करनी है तो पार्लामेंटरी लेंगवेज में करनी पड़ती है आपने भी कहा था जब अधिरंजन जी ने पपू शब्द का इस्तमाल किया तो आपने कहा कि किसी भी संसत के लिए ऐसे शब्द इस्तमाल नहीं करने चाहिए आपने भी कहा उस वक्त सब हस पड़े क्योंकि वो शब्द जो है इतना अजीब लगा कि संसत में कोई फो शब्द भी करती है अब इंडियन डेमोक्रसी इतनी मजबूत हो गई है इतनी मैच्चोर हो गई है कि वोटकाश करते वक्त ये सारी चीजों का संग्यान भारत की जनता लेगी पर संसद होने के नाते एक संसद होने के नाते क्या आपको नहीं लगता कि सभी पार्टियों को मिल बैठ कर कुछ करना चाहिए क्योंकि लोग तंग आ चुके हैं ये सब देखकर मतलब इस डिजगस्टिंग दिखे हमें कोई परहिज नहीं है किसी के साथ बैठने के लिए परंतु इनिसिट्वी तो सब ने लेना पुड़े जी मैं अब जो राज्यों में चुनाव होने वाले हैं आठ कुछ राज्यों में चुनाव होने वाले हैं बहुत से लोग कहते हैं कि ये बार-बार जो चु चुनाव होंगे तो administration, running the country यह सब backseat ले ले जाए सिर्फ election campaign ही चलता रहता है इसलिए प्रद्यानमंत्री जी ने पंचाज से पार्लामेंट के चुनाव एक साथ कराने का एक विचार देश की जनता के सामने रखा है सभी दलों के सामने भी रखा है पार्लामेंट में भी उन्होंने बूला है और मैं मानता हूं कि समय आ गया है कि इस पर विचार होना चाहिए पर कब होगा यह मतलब अब दिखी इसमें सबसे चर्चा तो करने ही पड़ेगी सबसे चर्चा करकर ही यह हो सकता है मगर प्रदानमंत्री जी की विचार रखते ही एक बहस तो छेड़ गई है सब लोगों को लगता है कि हर साल चुना होना हर महीने चुना होना वो लोकतंत्र के लिए भी ठीक नहीं इसका एक ही समय निश्चित कर लिया दे प्रदानमंत्री राजस्तान गए थे अब राजस्तान चेंज जैसे आपने पलट कहा था यहां तो मानता हूं कि इस चारो राज्ये राजस्तान करनाटक राजस्तान चेंज च्छतिजगर और मद्यप्रदेश भारतिय जनता पार्टी के मजबूत राज्ये हैं हम चारो जगे पे जीतेंगे राजस्तान में आल्टरनेट आल्टरनेट चलता है मुख्यमंत्री को लेकर हमेशा बहस होती कि कौन वनेगा ऐसा हमेशा नहीं होता है नौर्थ इस्ट में भी ऑल्टरनेट आल्टरनेट कहते मध्यप्रदेश में आप नहीं समझते कि इतनी देर से बीजेपी की सरकार चल रही है, जो कॉंग्रेस है वो कहते हैं कि लोग उप चुके हैं, बोर हो चुके हैं, एक ही पार्टी के गुजरात में भी बहुत से चल रही है, गुजरात में तो आपने पुरजोर कोशिश की, आ वहाँ पे तो जीतना ही था आपको, ने ऐसा नहीं होता है, जब जनता बोरियत मैसूस करती है, तो कोई नहीं जीता सकता, मगर नई नई योजनाए जो भारती जनता पार्टी की सरकार, केंद्र सरकार और राज्य सरकार हैं, लेकर जा रही है, इसका जनता स्वागत करती है मोदी जी की लोग प्रियता का जनता स्वागत करती है, और मोदी जी ने देश को जिस जगह से जिस जगह पे पहुँचाया है, उसका जनता स्वागत करती है, वो एप्रिसेट करती हैं कि देश को पूरी दुनिया में सनमान दिलाने का काम, नरेंद्र मोदी जी ने किया है, हमारे देश को सुरक्सित करने का काम नरेंदर मोदी जी ने किया है हमारे देश के अर्थतंतर को 11 नंबर से 5 नंबर पर पहुँचाने का काम किया है और देश के सामने 5 trillion अमेरीकी डॉलर की इकोनोमीकल लक्स रखा है इसके साथ-साथ, 60 करोड़ लोग जो आजादी के बाद छलावा हुआ महसूस करते थे कि समभिदान ने हमें कुछ ले दिया वो 60 करोड़ लोगों के जीवनस्तर को उठाने के लिए एक बहुत पवित्रता के साथ सफल प्रयोग करकर उनके जिवन स्थर को उठाए गया है G20 जो चलने वाला है पूरे कांट्री में इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि जहां पर भारत को एक शोकेसिंग हो रही है भारत के राजयों की शोकेसिंग हो रही है वहीं इसको एक election के तौर पर भी इस्तमाल किया जाएगा election propaganda या election campaign की तौर पर क्योंकि मोदी जी के छवी को लेकर सब जगे बात होगी और world leaders जो है वो मोदी जी के साथ आएंगे तो it will be used for domestic purpose also मुदी जी के समय में ही जी 20 का नेतु तो भारत को मिला है और यह सवी तरीके से अगर जी 20 की पूरी समेट सफलता से समाप्त होती है तो मोदी जी को यह मिलना ही चाहिए क्यों न मिले किसको मिले तो opposition को मिले इस्वावाई ग्रूप से प्रदान ओंतरी जी को मिलीगा अस्चर जनक तरीके से देख रही है किसी भी देश में G20 की सिरीज उप मिटिंग्स को चार या पांस सहर के बार नहीं ले जा पाए हमने हर राज्य को मौका दिया है इतने बड़े देश में कोई राज्य और कोई के अंदर साचित प्रदेश छुटा नहीं है यह बहुत बड समग्रब भारत की विवीत्ता का अलग-अलग हमारी संस्कूरूतियों का अलग-अलग खान-पान अलग-अलग वेश्बुसा अलग-अलग प्रकार की भासाओं का मैसेज लेकर पूरी दुनिया वापिस जाएगी बीजेपी के बारे में ही का जाता है हर चीज जो है वो गाजे-बाजे के साथ किया जाता है जी ट्वेंटी भी वैसे ही किया जा रहा है कॉंटेंट अगर हो या ना हो लेकिन उसको प्रोजेक्शन उसकी मार्केटिंग बहुत अच्छी तरह होनी जाई है देखिए करना ही चाहिए तो आप मंत्री जी का जो काम है वो क्यों भारतिय जन्ता पार्टी का कारे करता है गवरों के साथ देश और दुनिया के सामने नरक है 75 साल के अंदर भारत को इतनी टेजी से आगे बढ़ाने के लिए जो प्रयास हुए सिर्फ प्रयास नहीं सफलता भी मिली है उसको गवरों के सामने देश और दुनिया गवरों के साथ देश और दुनिया के सामने रखना और मैं मानता हूं यह प्रदानमंत्री जी का सिर्फ गर्वों गवरों नहीं हो रहा है पूरे भारत का हो रहा है यह भी कहा जाता है कि बीजेपी जो है वो जमो कश्मीर को ल कर रहा है कश्मीर को लेकर कहा जाता था और it's said about the rest of the country also कि आप जो है वो you are talking about a past which you want to erase a certain past की मुगलों को erase कर देते हैं जो नहरू जी का contribution है उसे erase किया जा रहा है अब 370 के reference में कहती है सिर्फ 370 नहीं नहीं तो नहरू जी के कारण 370 ही आया तो हमें तो हमारा तो एजंडा है 1950 से डाला तब से है कि नहीं होना चाहिए था इससे देश का नुकसान हुआ है और अब इस सिद्ध भी हो रहा है जिस तरह से जम्मु कस्मीर के अंदर development हो रहा है जम्मु कस्मी में जिस तरह से आता हैं को आध दीरे दीरे समाप्त हो रहा है सारे आंकड़े आप देखें धेर सारा परिवर्दन जम्मु कस्मी में हो ही रहा है और बाकी राजों में जो हो रहा है वहाँ पर भी आप जैसे कह रहे हैं कि रीनेमिंग ऑफ सिटीज आपने लखनाओ को रीनेम करना है हर चीज मतलब जो मुगलों का जो contribution है उसे हटा दीजिए नेरू परिवार का जो contribution है उने हटेजिए और जो रीनेमिंग ऑफ सिटीज की बात चल रहे हैं दिखें एक भी सहर ऐसा नहीं है जिसका पूराना नाम नव हो और बढ़ला है इसको हमने बहुत सोच समझ कर हमारी सरकारों ने फैसले लिए और हर सरकार का विधाई अधिकार है 2024 को लेकर आप समझ से हैं क्या आप अल्रेडी एक एजेंडा लेकर चल रहे हैं कि 2024 के इलेक्शन के लिए क्या मुद्दा होगा बीजेपी के लिए क्या मैसीजिंग होगा देश का विकास सुरक्षित देश देश से अर्थ तंत्र को विश्व में सबसे तेज गती से बढ़ने वाला अर्थ तंत्र बनाना भारत का घवरव समगर विश्व के अंदर पहुंचाने का प्रयास और सफलता पूर्वकिस की स्विक्रिती आई है और देश के साथ करोड गरीब लोगों के जीवन स्थर को उठाने का आठ साल के अलपकाल के अंदर जो प्रयास किया और हम उठाने में सफल भी हुए है और धेर सारी सिद्या रेल्वे में आमुर्चूर परिवर्तन हो रहा है अंतरिक्स के क्षेत्रे में नई नीती बनकर आज हम अंतरिक्स के क्षेत्रे में भी लीडर बनने के लिए तैयारी कर रहे हैं ड्रॉन की पॉलिसी बनकर ड्रॉन के क्षेत्रे में भी हम आगे बढ़ रहे हैं खदानों के क्षेत्र में भी बहुत सारी पॉलिसी हमने तै की है, इंडस्ट्रियल डेवलप्मेंट के लिए मेकिन इंडिया को सफल बनाने के लिए भारत समगर विश्म उत्पादन का हब बने, इसके लिए धेर सारी नित्या बना कर इंग में सफलता पुर्वक प्रयास किया है, भारत की डिफेंस के खेत्र में विदेशपर की निर्बरता को 30-38 साल के अंदर कम करना मैं मानता हूं बहुत बड़ी सिद्धी है, वामपंथी उग्रवाद लगभग-लगभग समापती के आरे पर है, जम्मु कस्मीर के अंदर आतांकवाद पर पून तया हमारी से जो उग्रवादी ग्रूप थे, इसके अंदर बहुत सारा समाधान करकर हमने दीरे-दीरे-दीरे करकांट हजार से ज्यादा उग्रवादी ग्रूपों के लोगों को में स्रिम में लाने में सफलता हुए, नौर्थ इस पहली बार विकास का अंबव कर रहा है, मैं तो लाभारती स्कीम, गरीब के घर में पहुंचा है और बाहरी धान का प्लास्टिक बहुरा बड़ा था, मैंने को माई क्या करोगी धान को दीरे-दीरे-दीरे यूज करोगी कि ना अब तो फ्री चावल मिलता है, इसको हम बेच लेंगे सरकार धान खरीत भी है, बाज पकी सर का इसको हम बेज देंगे और हमारा खाने का अना तो चावल तो मोदी जी बेज रहे हैं उससे तेल और सब्सक्राइब बाकी जीवन जरुआत की चीजे उसके जीवन को वह अपक्रेड करेंगे इसके गर में लगबग लगबग मैंने ऐसा पूछा नहीं प्लास्टर वाले घर की चमक थी अभी कलर भी नहीं लगा था घर में प्लास्टर हो चुका है इसको घवरो था तो यह परिवर्तन जो है मैं मानता हूं कि 2024 में कहीं कोई परदा नहीं है देश एक तरफा मोदी जी के साथ आगे बढ़ रहा है परिवर्तन की राजनी ती यह आप पिछले आट साल और अब दो साल लेकिन क्या आप 2024 में आप प्रिंसिपल ओपोजिशन किसे मानते हैं कॉंग्रिस लेट बाई राहूल गांदी तो देश की जनता नहीं तएक करना है अभी तो किसी को प्रिंसिपल ओपोजिशन का लेबल जनता ने लोग सभा में नहीं दिया है लेक गांधी तो आए नहीं कैम्पेंड करने के लिए तरे पुरा तो आए नहीं वो आना ना उनकी पुर्षत का सवाल है परन्तु परिणाम तो आना चाहिए न देखे न क्या आता है वी काउंटिंग के दें लेकिन कॉंग्रेस तीनों पुरा ने कॉंग्रेस के राज्ये हैं कितन लेकिन कॉंग्रेस पार्टी कहती है कि राहूल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा से बीजेपी काफी रैटल हो गई है डर गई है कि राहूल गांधी का इमेज चेंज हो गया है मैंने मानता कि इस प्रकार की बातों को देश की जनता सही मानती है जब आप होम मिनिस्टर बने थे आपका क्या गोल था और आप उसको अचीव करने में किस हद तक काम्याब रहे हैं इस प्रकार से सिमट कर कहना मेरे लिए बहुत कठीन होगा प्रंतु मैं अटना निश्चित मानता हूं कि मोदी जी के नेतुत में भादपा सरकार ने जो नितियां बनाई है वो नितियों ने भारत को विश्व के फलक पर पहुँचाने का काम किया है भारत के अंदर धे सार भारत को प्ये करेगा भारत की नई पीडी बनाएगा भारत के विचारों वाली नई पीडी बनेगी जो आने वाले दिनों में पूरे विश्व के अंदर चका चौंद करने वाली सफलता लेकर आएगी मैंने नई सिक्सानिति के मसोद्य को बहुत बारी किसे पढ़ाए ज़िक धेर सारी कम्यों को लोग ढूंकर निकाल देते हैं यह सिक्सानिति का किसी ने विरोद ने किया पढ़ा इन होगा ने ऐसा नहीं होता है सिक्सा विट तो पढ़ते ही है और वेबाकी से अपने विचार भी रगते हैं प्रन्तु इंप्लिमेंटेंटेंसिन की शुरु आपने आर्टिकल 370 वाला किया आपने आर्टिकल 370 वास प्राइम आपके उसने तो इसके अलावा कर जमू कश्मीर के अलावा नकसलवाज को खतम करना क्या था तीन होट स्पोट वाले जगे थी इंटरनल सेक्यूरिटी की दुरुष्टी से मोदी जी के 9 साल के सासन में त प्रस्ता भी थोने लगी है वांपन्ति गुरवाद विहार और जार्खन लगबग लगबग समाप्ती हो चुकी है 36 गड़ में भी हमने सिक्यूरिटी वेक्टियूं को भरा है मुझे भरोसा है कि बहुत कम समय के अंदर भी थी वहाँ पर हमें सामने स्थिती बनाने में बह 20 साल के बाद पहली बार अताहत होने वाले नागरीक और सुरक्सा कर्मियों का योग सौके नीचे आया है 20 साल के बाद और वन्थर जिल्ले रह गये हैं बहुत बड़ी उपलब दी है इसी तरह से जम्मू कस्मिरी में भी टेरिजम से रिलेटेड सभी प्रकार के आंकड़े जब से टेरिजम सुरुवा हुआ सबसे लेकर आजकर सबसे अच्छी स्थिति में करोडो यात्री जम्मू कस्मिरी जा रहे हैं सुरक्सा से यात्रा करकर वाफिस सारे टूरिस जा रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है इतने बाई एर पैसेंजर कभी नहीं गए ते जितने अभी गए तो यह बहुत बड़ा परिवर्तन है और नौठीश में आप देखी रही है खालिस्तान जो मूव्मेंट है उसके जो टेरिस हैं बाहर से उनको समर्थन दे रहे हैं इंटरनली इंडिया में भी जैसे चंदिगर में भी कुछ लोग निकले थे बाहर वाइलेंस बढ़त पंजब सरकार से भी हमारी चर्चा है होती है सभी एजेंस्यों का कोडिनेशन अच्छा है मुझे विश्वास है कि हम इसको पन अपने रहे हैं क्या हम कैनडा यूके इन सब से इंटरनल सेक्योरिटी को लेकर उनसे बात कर रहे हैं हम दिखे समिता जी इस परकार की बातों क वो सारवजनिक रूप से प्रगट करना ना निशनल सेक्योरिटी के लिए अच्छा है ना गुरू मंतरी के लिए अच्छा है वो मैं समझती हूं लेकिन लोगों को डर जरूर लगता है कि फिर से असी का दर्शक फिर से हमारी क्रेडिबिलीटी है किसी को डरने की जिरूरत जी आप राउंड अप अगर हम करें कि इंटर्नल सेक्योरिटी के मामले में हम लोग जब आपकी सरकार आई 2014 से और अब तक सबसे एक खास उपलबदी आप कौन से वानेगे हैं तीनों थियेटर के अंदर बहुत बड़ा बड़लावा है आठ हजार से ज़्यादा इंसरजन्सी ग्रूप के लोगों ने नौर्थिष्ट अकेले में हत्यार डाले है यह आकड़ा 22 साल के बाद 100 से कम हुआ है जीले बहुत सारे मुक्त कर दिये गए यहां से अब सफ़ाव तूरिष्ट और यात्री जमुकस्मीर का तूर करकर दर्सन करकर अमर्नात का और वष्णोदेवी का सफलता से आनन के साथ वापी सब्सक्राइब जमुकश्मीर में आपने कहा था कि स्टेट हुड वापस आएगा आपने यह बादा किया था कि एक नहीं मैंने बहुत सब्स मेह बुबा मुक्ती और ओमर अब्दुला कहता है कि पहले कभी ऐसे नहीं हुआ था कि कोई चुनाम नहीं हो रहे इतने सालों साल चुनाम नहीं हो रहे there is a system of getting things done लेकिन वो हो नहीं रहा है ordinary citizens के घरों पर bulldozer चलने लग गए है arbitrary हो रहा है देखे अगर मनमाने तरीके से घर कानूनी तरीके से कुछ भी हो रहा है तो सब कौर्ट में जा सकते हैं एक बात जहां तक चुनाव का सवाल है उनको कभी क्यों पंच, सरपंच, जिला पंचाद, तैसिल पंचाद के चुनाओं की याद नहीं आती है वो हमारे ही सासन में हुए है सतर साल से आप लोगों ने नहीं करे थे तिन परिवार अपना कपजा बना कर जमो कस्मीर में बैठे थे और आजे सारे चिला रहे है एक भी जगह घटना होने के बाद में फारुक साब कस्मीर से इंगलेंड चले गए थे किसके समय में टेरिजम बढ़ा किसने बढ़ने दिया इसका जवाब उनको देना जाए महभूबा जी तो कह रही है कि बीजेपी ने तो जमो कश्मीर में पैलेस्टाइन को छोड़िया अफगानिस्तान बना दिया है चले आप बहुत सीरियसली ले रहे है उनको लेना तो पढ़े गाना सर वो है अभी तक तो कोई नेता उभरे नहीं है अभी भी ओमर अब्दुल्ला में हुवा है फॉर्मर चीफ मिनिस्टर है ने वो तो है एक वार बनने के बाद पुरा जीवन सभी लोग फॉर्मर रहना ही पूरता है जी अच्छा धन्यवाद अभिशा जी आपको अभी सानों एक पूरा साल आपका चुनाव तरजार में हमारे चारो रज्य अच्छे है मेडिया को अगर आप देखे तो वो तो कह रहे हैं कि नेक टूनेक चल रहा है त्रिपुरा में चलिए मैं मुझे लगता है जो मैंने बता है हर बार मीडिया हमारे साथ सरुवा तो नेक टूनेक ही करता है अच्छा धन्यवाद दन्यवाद